अगर आप भी चाहते हैं कि RCM Music के वीडियो से सबसे पहले आप तो पहुँचे तो लाल बटन को दबा के चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें और साथ में बेल आइकन को दबाना ना बुलें आईए मैं आपको इस कहानी सुनाने जा रही हूँ जिसमें स्वर्ड इसमिता सिंग्ची ने दिया है और ये कहानी जोती रगुवंशी द्वारा बताई जा रही है आईए सुनते हैं इस कहानी को एक चडिया थी जो रोज दाना चुगने के लिए अपने बच्चों को घोसले में छोड़ कर दूर जंगलू के पार बस्तियों में जाया करती थी एक दिन किसी घोडे पर उसने चने का दाना पाया, वे उसे लेकर चक्के में दर्मे के ले गई, दाल दर्ते दर्ते एक दाल खूटे में फसी रह गई, एक ही दाल बाहर निकली, चडिया ने उसे निकालने की अपने और से बहुत कोशिश की, लेकिन वे सफल नहीं हो सकी, उससे कहा, बढ़ही बढ़ही खूटा चीरः खूटा मी मुरदाल बा, का खाओं का पीओं का लेके पर दे से जाओं बढ़ही ने उसकी एक ना सुनी, और उसे दुद्कार कर भगा दिया, फिर वह राजा के पास गई, चडिया ने राजा से गवहार लगाई, राजा ऐसे बढ़ही को डंड दो, जो मुझ जरूरतवन्द की बात नहीं सुनता राजा राजा बड़ही डंडो, बड़ही न खूटा चीरे, खूटा में मुर दालबा, का खाओं का पीओं का लेके पर दे से जाओं राजा के पास कहां इतनी फुरसत थी, कि नगनी चडिया की बात सब काम छोड़ कर सुनता जब उसने भी विंती पर कोई ध्यान नहीं दिया, तो वह राणी के पास गई, और राणी से बोली, हे राणी, तुम अन्याय राजा का साथ छोड़ दो राणी राणी राजाते जो राजा ना बड़ ही धंडे, बड़ ही न खूटा चीरे खूटा मी मुरदालबा, का खाओं का पीओं काले के पर दे से जाओं राणी भल अपने राजा को क्यों छोड़ने लगी, राणी ने रोती बिलक्ती चड़िया की एक ना सुने, और उसकी बात मानने से इनकार कर दिया, फिर गुरईया उड़ी, और साप के बिल के पास चाकर रोने लगी, बिल से निकले साप से अपनी विंती दोराई सरप सरप राणी डसो, राणी न राजा छोड़े राजा न बड़ा ही डंडे बड़ा ही न खुटा चीरे खुटा में मुरदालबा, का खाऊं का पीऊं काले के पर देश जाऊं उसने अपनी राम कहानी सुना कर विशैले साप से कहा कि तुम जाकर उस राणी को डसो, जो गरीब के गौहार नहीं सुनती जो राणी सब को जान कर भी हमें राजा से नयाय नहीं दिला सकी, और नहीं राजा को छोड़ सकी, तुम जाकर उसे क्यों नहीं डस लेते साप ने भी उसमें अपनी असमर्थता चताई तब भागी भागी गोरया जंगल में जा पहुची और उसने बास से विंती की तुम लाधी बनकर साप को मारो लाधी लाधी विसधर पीटो विसधर न रानी डसे रानी न राजा तेजे राजा न बढ़ ही डंडे बढ़ ही न खोटा चेरे खोटा में मुरदालबा का खाऊं का पीऊं काले के परदे से जाऊं बास की लाधी भी भला उस ननी गोरया के लिए उस साप से क्यों बैर मू लेती उसने भिनकार किया तो गोरया गुस्चे से भर उठी और उड़कर भर भूजे के हां भबक रही आग के पास जा पहुचे और उसे ललकारा हे आग तुम सारे जंगल को जला कर राग कर दो जिसमें वे बास की पेड है जिसकी लाधी गरीब और बे सहारा के लिए नहीं उठती कोई मुझे मेरा हस नहीं दिलाता आग ने जब कारी बात विस्तार से जाननी चाही तो गुराईया ने अपनी राम कहानी उसके आगे भी सना दी आग आग जंगल जारों जंगल न लाथे पटवे ला ती न विस धर मारे विस धर न रानी डसे रानी न राजाते जे राजा न बढ़ ही डंडे बढ़ ही न खोटा चीरे खूटा में मुरदालबा का खाऊं का पीउं काले के परदेस जाऊं फिर आग ने इतनी छोटी सी बात के लिए गौरईया की बात मान कर गुरे जंगल को जलाना ठीक नहीं समझा और जंगल को जलाने से इनकार कर दिया तो गौरईया बहुत दुखी हुई लेकिन निराश नहीं वै सागर के पास पहुची और उसे अपनी पूरी बात सुना कर आ आगर सागर आग बुझाओ आग ना जंगल जारे जंगल ना लाठे पटवे लाठी ना बिसधर मारे बिसधर ना रानी डसे रानी ना राजाते जित्रा आ जाना बड़ा ही डंडे बड़ा ही ना खुटा चीरे खुटा मी मुरदाल बाब का खाओं का पीओं का लेके परद विशान सागर भला गौरईया की इस कोहार को क्यों सुनता वे अपनी मस्ती में हस्ता हुआ गुजरता रहा और गौरईया उसके किनारे अपना सिर्थ धूनती रही। अन्याई के विरुद खड़ा नहीं होता जानते हो हमारे साथ क्या गुजरी है और वे गाग आकर पूरी व्यथा कथा हाथी को सुनाने लगी। बड़ा ही डंडे बड़ा ही ना खोटा जीरे खोटा में मुर्दालवा खाखाओं कापियों काले के परदेश जाओं। हाथी भी गौरईय की बात सुनकर तच से मस नहीं हुआ। उसने भी उसका साथ नहीं दिया और उसकी बातों को हवा में उडाता हुआ अपने लंबे लंबे सूप जैसे कान हिलाते मस्ती में आगे निकल गया। अब नन्नी गौरईय का धीरज तूटने लगा। वह ठक कर चूर हो गई थी। जहां की तहां बैठी लाचार सी होकर आसू बहाने लगी। सारी दुनिया उसे अंधेरी दिखाई देने लगी। किस किस से उसने अपनी काहानी नहीं सुनाई। लेकिन किसी ने उसकी मध़त नहीं की। बे सहारा लाचार की करुण पुकार पर कोई ध्यान नहीं देता। तभी उसके पैरों के पास एक नन्ही सी चीटी आगर उसका ह पूछने लगी उसने देखा नन्ही नन्ही चीटियों के एक लंबी कतार एक के पीछे एक बहुत ही अनुशाशित तढ़ंग से चली आ रही है उसने ध्यान से देखा उनका अध्भुत संगठन और अथक परिश्रम वे बड़ी फूर्ती तत्परता और सुन्योचित ढ़ंग मिल जुलकर किये जा रही थी ठीटियों ने आकर उसे घेर लिया और गौरईया से पूरा व्रितान सुना सुनकर सहानव भूती के साथ बोली बहन इस दुनिया में रोने गिड़ गिड़ाने से काम नहीं चलता और नाही बैठ कर आसु भाने से कुछ होता है हिमत हार कर मेरी क्या मदद करेंगी जबकि बड़ो बड़ो ने मुझसे मूँ मोड लिया और मेरी किसी काम ना आए खेर चलो देखते हैं कोई तो मेरी मदद के लिए आगे आया है चीटी बहना हमारा साथ देने चली है तो उसकी फॉज भी तो है उसके पीछे फिर घबराना क्या ऐसे पहार जैसा हाथी मेरे इशारे पर नाचने लगता है और तुम्हारी काम के लिए दोड़ा दोड़ा समुद्र के पास जाता है हिम्मत हारने से कुछ नहीं होता मिल जुलकर जुगत लगाने से ही समस्याओं के सामाधान का रास्ता निकलता है गौरईया फुर से पास क पेड़ के डाल पर जा बैठी और चकित होकर चीजियों की असंभव सी लगने वाली बातों को कारगरों से अपनी आखों के सामने देखती रही चीटी धीरे धीरे हाथी के पैल से सरक कर उसके कान तक जा पहुची हाथी अपने सूप जैसे कान हिलाता सूड से अपने मासे पर फूक मारता ही रह गया और चीटी उसके कान में खुसकर उसे तंग करने लगी और उसे समझाने लगी बड़े बड़े बलवान यदि अपने बल एहनकार में चूर होकर दीन ही छोटों की सहता ना करे तो उन्हें भी भान होना चाहिए कि काम पढ़ने पर छोटे भी कहीं सबने एक साथ चढ़ाई कर दी तो लेने के देने पड़ जाएंगे अपने परान संकट में क्यों डाल से हो मेरी नेक सला यही है कि तुम सीधी तरह चलकर गौरईया का काम करो नहीं तो आगे समझ लो मरता क्या ना करता हाथी जुन्जलाहट और घबराहट में चीटी की बात मानने को लाचार हो गया वह यह कहते वे गौरईया की काम केले सागर को सोखने को तैयार हो गया मोहे काटो टो मत कोई हमा सागर सोखा बलो होई चीटे ने हाथी का पेंड छोड़ दिया और गौरईया उसे धन्यवाद देते वे हाथी के पीछे पीछे उड़ती वापस सागर की और लोटी हाथी जैसे ही सागर के पास उसे सोखने के इरादे से पहुचा सागर हाथ जोड़ कर बोला मोहे सोखो खो मत कोई हमा आग बुझाई बलो होई सागर जब अपने तटो की सीमा छोड़ कर आग बुझाने के लिए उमड़ा आग ने थर थर कापते वे गौरईया का काम करने का वचन दिया और कहा मोहें बुझाओ उजाओ मत कोई हामा जंगल जारा बुलोई आग जंगल को जलाने के लिए बढ़ी गौरईया भी साथ में चली आ रही थी यह जानकर जंगल ने भी वादा किया मैं लाठी को साब मारने के लिए तुरंत भेजता हूँ लेकिन मुझे जलाकर राख मत करो मोहें जारो आरोमत कोई हामा सारा भामार बुलोई साब की क्या मजाल जो जंगल की बसवारियों में अनगिनत लाठीयों की मार से वहभीत ना हूँ उसने भी बिल के बाहर आकर गुरैया को भरोसा दिया मोहें मारो आरोमत कोई हाम रानी के डा सब लोई रानी ने जब साब को महल में आते देखा और उसके साथ गुरैया को आते देखा तो वह पूरी बात का अनुमान कर पसीने पसीने हो गई उसने हाथ जोड कर विंती की मोहें डा सो सो मात कोई हाम राजा के ते जब लोई रानी के उस वचन के बाद भला राजा क्यों अपने हट पर चिकता उसे तो गौरैया के धीरच, अथक, परिश्रम और सूजबूज का समाचार मिल चुका था उसने अपनी लापरवाही और अन्याय के लिए छमा मांगते वे फोरन बढ़ाई को बुलाने का वचन दिया और कहा मोहे ते जो जो मात कोई हामा बढ़ाई के डंडब लोई फिर क्या बढ़ाई ने राजा के सामने आकर गौरैया की बात नाम आने का प्राध कबूल किया और थर थर कापते वे राजा से गिड़ गिड़ा कर विंती की मोहे ते जो जो मात कोई हाम खूटा के चीरब लोई गौरैया को और क्या चाहिए था गौरैया बढ़ाई के साथ उस चक्खी की खूटे के पास पहुची जिसमें चने की दाल फसी हुई थी बढ़ाई ने खूटे से दाल निकाल कर दी और गौरैया उसे अपनी चोच में लेकर अपने खूजले में जा पहुची जहां उसके नन्हे नन्हे बच्चे जब से वह गई थी उसकी राहा में आखी बिच्छाए भू के प्यासे बैठे थे बच्चों ने चहच रहा कर उसका स्वागत किया और वह अपनी चोंच से चने का दाना अपने बच्चों को खिलाने लगी और गुन गुना कर पूरी कहानी सुनाने लगी कि कैसे उसने अपनी हिम्मत से काम लिया बड़ो बड़ो ने उसकी बात मानकर उसकी मदद की, लेकिन जब वह केवल रो गिड़ गिड़ा रही थी, तो किसी ने उसकी बातों पर ध्यान नहीं दिया, मदद के लिए आगे आई, तो वे चीटिया जिसकी संगठित सेना के सामने हाथी भी लचार हो गया, सची कहा गया ह सब उसी की मदद करते हैं, जो स्वैम अपनी मदद करना जानता है